दोस्तों, रत्न शास्त्र में हर ग्रह के लिए अलग अलग रत्न बताए गए हैं। ज्योतिष शास्त्र के जानकार ग्रहों की दिशा को देखकर रत्न धारण करने की सलाह देते हैं। रत्न धारण करने से ग्रहों के बुरे प्रभाव कम होते हैं, लेकिन रत्न धारण करते समय विशेष सावधानी रखी जाती है। ऐसे में जानते हैं कि अलग अलग रत्न को धारण करने के लिए कौन सा दिन शुभ रहता है और इन्हें किस उंगली में धारण करना चाहिए। सबसे पहले आता है हीरा। दोस्तों, जिन जातकों की कुंडली में शुक्र की महादशा चल रही हो, उन्हें हीरा पहनना शुभ होता है। इस रत्न को धारण करने के लिए शुक्रवार का दिन ही शुभ है। इसे मध्यमा उंगली में धारण करना चाहिए। माणिक्य रत्न। सूर्य की महादशा को कम करने के लिए माणिक्य रत्न पहनना शुभ माना गया है। इसे रविवार के दिन सूर्योदय के वक्त रिंग फिंगर में धारण करना चाहिए। नंबर तीन पर आता है मोती। कुंडली के चंद्र ग्रह की महादशा को खत्म करने के लिए मोती धारण करने की सलाह दी जाती है। इस रत्न को किसी भी सोमवार की शाम को सबसे छोटी उंगली में धारण करना चाहिए। पन्ना रत्न। जिन लोगों की कुंडली में बुध खराब रहता है, उन्हें पन्ना रत्न धारण करने की सलाह दी जाती है। पन्ना को बुधवार के दिन दोपहर के वक्त कनिष्ठा उंगली में पहन सकते हैं। इसके बाद आता है मूँगा रत्न। दोस्तों, कुंडली में मंगल की खराब दशा को दूर करने के लिए मूँगा रत्न धारण किया जाता है। मूँगा रत्न को मंगलवार की शाम रिंग फिंगर में धारण करना सबसे बेहतर माना जाता है। पुखराज। कुंडली के बृहस्पति की अशुभ दशा को दूर करने के लिए पुखराज धारण किया जाता है। पुखराज पहनने के लिए गुरुवार का दिन शुभ होता है। इसे तर्जनी उंगली में धारण करना चाहिए। इसके बाद आता है नीलम। शनि की महादशा की शांति के लिए नीलम रत्न धारण किया जाता है। नीलम रत्न को धारण करने के लिए शनिवार का दिन उत्तम माना गया है। इसे मध्यमा उंगली में पहनना चाहिए। इसके बाद आता है गोमेद। राहु केतु की शांति के लिए गोमेद रत्न धारण किया जाता है। इसे शनिवार के दिन सूर्यास्त के बाद मध्यमा उंगली में पहनना चाहिए। तो आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही। उम्मीद करता हूं अब आप रत्न पहनने के नियमों के बारे में जान गए होंगे और उम्मीद करता हूं आप वीडियो को पसंद करेंगे और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं एक दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।